barwani जिले के राजपुर जनपद के ग्राम खजूरी में शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय के कक्षा नवीं और दसवीं के छात्र छात्राओं ने धरना प्रदर्शन शुरू किया, जिसमें सभी बच्चे बरसात में भी धरना स्थल पर डटे रहे। बच्चों ने प्रण किया कि जब तक मार्ग नहीं बनता तब तक वह स्कूल नहीं जाएंगे। देखिए एक खास रिपोर्ट। स्कूल का पहुंच मार्ग करीब एक किलोमीटर का है, जो पूर्ण रूप से दलदल में तब्दील हो चुका है। इसके साथ ही मार्ग के दोनों ओर लगी कटीली झाड़ियों से बच्चे जख्मी हो रहे हैं। शाला के छात्र छात्राओं ने बताया कि हम सब हाथों में चप्पल लेकर कीचड़ में गिरते पड़ते शाला पहुंच रहे हैं, जिससे काफी बार हमें चोट भी आई है।
स्कूल की सड़क खराब होने के कारण हम स्कूल नहीं पहुंच पाते, इसलिए हमने यहाँ पर टेंट लगा के हमारे पैसे से हमने ये चंदा इकट्ठा करके हमने धरना लगाया है। और हम जब तक ये, ये जब तक ये सड़क नहीं बनती तब तक हम यहाँ से नहीं जाएंगे स्कूल। हाँ, प्रतिदिन तक यहीं बैठेंगे जब तक सड़क नहीं बनेगी तब तक। और ये तो ये जाते तब सब पूरा ये सब लग जाते हैं पाँव हाथों में, और इसलिए हम स्कूल नहीं जाएंगे अब।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अंजलि सेते है और मैं खजूरी में हूँ। हमारे स्कूल का नाम है शासकीय हाई स्कूल खजूरी में है। यहाँ पे मतलब ये रास्ता है जो स्कूल जाने में बहुत तकलीफ़ होती है हमको। यहाँ पे हमारा टाइम रहता है स्कूल का, हम टाइम पे पहुँच नहीं पाते हैं और रास्ते के कारण हमारी ड्रेसें भी ख़राब हो जाती है और चप्पलों को हाथ में लेके जाना पड़ता है। कई बार तो हम गिर भी जाते हैं, जिससे आसपास ये बबूल के कांटे हैं जिससे हमें लग भी जाती है और हमारा जीवन अंधकार में है। जब तक ये हमारा रास्ता ठीक नहीं होगा तब तक हम इसी धरना पे बैठेंगे। हमारी मांग यह है कि जब तक ये रास्ता मतलब रास्ता इतना ही ख़राब है कि हम स्कूल जा भी नहीं पाते हैं और हमारी हमारी एग्ज़ामें भी अभी पास में आने वाली है, तो जिससे हम टाइम पे पहुंच नहीं पाते हैं तो हमारी ड्रेसें ख़राब हो जाती है, जिससे हमें सर डांटते भी है और कई बार तो हम स्कूल पहुंच भी नहीं पाते हैं।
ये पहले से ही है, बहुत वर्षों से, पर जैसे कि हमारे पहले भाई बहन और जो भी आए ये ये निकल गए। हालांकि बल्कि हमारा जो अभी रास्ता है बहुत ख़राब होने के कारण ड्रेसें भी ख़राब हो जाती है।
कौन सी क्लास की स्कूलें वहाँ पर लगती है?
नाइन्थ और टेंथ।
कितने बच्चे हैं यहाँ?
करीबन सत्तर से अस्सी बच्चे हैं दोनों क्लास।
प्रतिदिन ये समस्या क्या आ रही है आपको यहाँ पर?
रोज़ निकलते हैं, जैसे कि अभी अक्टूबर के ये बारिश के जब भी बारिश होती है ना तब हमारा रास्ता ख़राब हो जाता है ये स्कूल का, तो उसमें हमें निकलने में दिक्कत होती है।
ये जो कच्चा रास्ता है स्कूल तक का, ये सब पूरा कीचड़ है, घुटने घुटने तक गड्ढों में पानी रहता है, तो बच्चे जाते हैं फिसल जाते हैं, गिर जाते, ड्रेसें ख़राब हो जाती है, स्कूल नहीं जा पाते हैं और आए दिन परेशानी पड़ती है। बबूल के कांटे वगैरह ये साइड वाले भी है और जो भी कीचड़ है वो कीचड़ के मेन रास्ता बन जाए इसलिए धरना पे बैठे हैं बच्चे, स्कूल जाना नहीं चाहते हैं। सबको जानकारी में पहले भी अवगत करवा चुके हैं हम। अभी सरपंच बनने के बाद अवगत करवाया था, अध्यक्ष महोदय भी आए थे, उनको भी लेटर वगैरह दिया था। यहाँ सिंगा जी का मंदिर है, आशीर्वाद लेने आए थे वो जीतने के बाद, उनको भी अवगत करवा। अधिकारी भी आते हैं, उनको मेला पड़ता है तो तो सभी अधिकारी वर्ग मेले में भी आते हैं और सबको अवगत करवाया है।
मजबूर बच्चे कीचड़ भरे मार्ग से लगातार परेशान हो रहे हैं, जिसके चलते चंदा कर टेंट लगाकर स्कूल से कुछ दूरी पर धरना दिया जा रहा है। जब तक मार्ग का निर्माण कार्य शुरू नहीं हो जाता तब तक बच्चे यहीं डटे रहेंगे।
है खजूरी की आ, संत सिंगा जी की जन्मस्थली में, जो कि काफ़ी प्रसिद्ध है, अपने आप में एक काफ़ी नामी क्षेत्र है ये ये barwani ज़िले का, जहां पर काफ़ी अधिकारी या काफ़ी कहें हम जनप्रतिनिधि यहां पर संत सिंगा जी के मेले प्रांगण में पहुंचते हैं। यहीं के एक स्कूल, सरकारी स्कूल की समस्या लेकर आज यहां पर सरकारी स्कूल के करीब सत्तर से सौ बच्चे धरने पर बैठ गए हैं। बच्चों का कहना है कि खजूरी से स्कूल पहुंच मार्ग एक किलोमीटर का जो है वो पूर्ण रूप से कीचड़ का दलदल बना हुआ है, जिसमें बच्चों को स्कूल पहुंचने में काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। बच्चे कई वर्षों से इस स्कूल में शिक्षा तो ग्रहण कर रहे हैं, लेकिन कीचड़ में दलदल में फंसते हुए गिरते पड़ते स्कूल पहुंचते हैं, जिसे लेकर अब दसवीं और नौवीं क्लास के बच्चों ने यहाँ पर अपने खुद के पैसों से टेंट लगाकर धरना प्रदर्शन किया है। बच्चों का कहना है कि भले उनकी शिक्षा एक साल पीछे रह जाए, लेकिन इस मार्ग के जब तक स्वीकृति नहीं मिलेगी और जब तक इस मार्ग का निराकरण नहीं हो जाता, निर्माण कार्य शुरू नहीं हो जाता, तब तक ये बच्चे इसी तरह यहाँ पर धरना प्रदर्शन करते रहेंगे। ये सरकारी स्कूल शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय है, जिसका नौवीं और दसवीं का एक हिस्सा है, जो कि खजूरी ग्राम के एक दूसरे छोर पर बसा हुआ है, जो कि खजूरी ग्राम से निवास मार्ग से करीब एक किलोमीटर का दूर है, जहां पर काफ़ी वर्षों से इस रोड की मांग की जा रही है। ये रोड पूर्ण रूप से कीचड़ में भरा हुआ है और यहां पर सबसे बड़ी समस्या दोनों तरफ मार्ग के दोनों ओर नुकीले के कांटों से झाड़ियां भी बनी हुई है, जिसकी वजह से कई बच्चे समय समय पर घायल भी हुए हैं। यहाँ पर हमारे साथ कुछ बच्चे मौजूद हैं, हम उनसे जानेंगे कि ये समस्या का हल किस तरह चाहते हैं और किस तरह पुनः ये स्कूल में पहुंचेंगे। आज ये करीब पूरे सत्तर से सौ बच्चे यहाँ पर धरना देकर बैठे हैं। इन्होंने यही मांग की है कि जब तक यहाँ पर कोई अधिकारी लेवल से व्यक्ति आकर इनको संतुष्टिपूर्ण जवाब देकर इस निर्माण कार्य मार्ग का निर्माण शुरू नहीं करवाते हैं, तब तक ये बच्चे इसी तरह से यहाँ बैठेंगे। डेली हर दिन घर से सुबह दस से साढ़े दस बजे जो स्कूल का समय होता है, तब से लेकर शाम के साढ़े चार बजे तक ये धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। हमारे साथ स्कूल का एक बालक मौजूद है, हम उससे जानेंगे क्या है समस्या और क्या चाहते हैं निराकरण। जी, क्या नाम है आपका?
धर्मेंद्र खरे।
आ, क्या चाहते हैं आप? यहाँ पर धरना देकर बैठे हैं, आपकी स्कूल की पढ़ाई भी प्रभावित हो रही है और यहाँ पर आ, ये रोड की वजह से आप लोग को समस्या हो रही है, क्या कहेंगे आप?
मेरा कहना है कि हमारी स्कूल का मार्ग ठीक करवा दे और सारे रोड की ये प्रक्रिया को चालू करवा दे, तभी हम यहाँ से हटेंगे।
आ, क्या समस्या है आपकी मार्ग की?
हमारे मार्ग में सारे मार्ग पे दलदल है और हम यहाँ से निकलते समय हमको साइड में कांटे भी चुभते हैं, इस स्कूल से देर पहुँचती है।
जी, जैसा इस छोटे बालक ने बताया कि कीचड़ भी है, दलदल भी है और नुकीली झाड़ियाँ भी है, लेकिन इस ओर किसी का ध्यान नहीं है। बच्चों का भविष्य अंधकार की ओर जा रहा है। पड़ती बारिश में भी बच्चे यहाँ पर डटे हुए हैं। आज सुबह से ही यहाँ पर बारिश का माहौल देखने को मिल रहा है, लेकिन बच्चे फिर भी यहाँ पर भीगते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन हटने का नाम नहीं ले रहे हैं। यहाँ पर संपूर्ण खजूरी ग्राम के जनप्रतिनिधि, ग्रामीण व स्कूल के शिक्षा विभाग के लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन ये बच्चे अभी भी स्कूल पहुँचने के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं। मैं टीना मित्तल, MP news, ठीकरी।